हेलो दोस्तों, देखिए मैं अपने चैनल के माध्यम से आपको Airforce X group का physics का mock test बहुत बेहतरीन कराने जा रहा हूँ। So SPD Online Study channel के माध्यम से आपको बहुत अच्छे अच्छे physics के क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जो आपकी एग्जाम में बिल्कुल इसी कॉन्सेप्ट अगर क्वेश्चन आएँगे तो आपसे ना छूटेगा और ना कभी छूटने दिया जाएगा। सो हम दोनों मिलकर अब स्टार्ट करते हैं physics का mock test नंबर वन का सबसे पहला क्वेश्चन कि किसी वस्तु को 19.6 मीटर प्रति सेकंड की चाल से लंबवत ऊपर फेंका जाता है तो वह अधिकतम कितनी ऊंचाई तक जाएगा। तो आप जानते हैं कि एच मैक्सिमम बराबर यू स्क्वायर बटा टू जी, तो एच मैक्सिमम बराबर यू स्क्वायर बटा टू जी के फॉर्मूला से हम इसका आंसर फाइंड कर सकते हैं। तो एच बराबर यू स्क्वायर बटा टू जी। अब यहाँ पे हम लोग को दिया है किसी वस्तु को 19.6 मीटर प्रति सेकंड यानी यू दिया है और हम लोग को एच फाइंड करना है। तो चलिए हम लोग निकालते फाइंड करते हैं खुद से अपना आंसर। आप वीडियो को पॉज, वीडियो को रोकिए और उसका आंसर फाइंड कीजिए। हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना। एच बराबर nine point six into nine point six into two into nine point eight, इससे इसे हम लोग काटेंगे तो 9.6 मीटर हम लोग का आंसर हो जाएगा। तो फर्स्ट का आंसर हो जाएगा हम लोग का 19.6 metre. So A is correct answer. चलिए सेकंड क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। ध्वनि तरंग में डॉपलर प्रभाव निर्भर करता है श्रोता की गति पर, श्रोता की गति पर, श्रोता तथा श्रोता की गति पर, स्रोत या श्रोता की गति पर या वायु के ताप पर। तो इसका सेकंड का आंसर होगा सी, स्रोत तथा श्रोता की गति पर। तीसरा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, यदि किसी निकाय में दी गई ऊर्जा डी क्यू हो तथा उसके आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन डी यू हो, देखिए यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक हुआ है, यहाँ पे हो होगा जो नहीं, डी यू हो तथा निकाय द्वारा बाह्य ऊर्जा पर खर्च डी डब्ल्यू हो तो निम्न में से किसका मान सम आयतनिक परिवर्तन में शून्य होगा। देखिए सम आयतनिक परिवर्तन में सबसे पहले डब्ल्यू बराबर हम लोग देखते हैं, डब्ल्यू बराबर पी इंटू डेल्टा भी। सम आयतनिक परिवर्तन में डेल्टा भी कांस्टेंट हो जाता है, जिसके कारण डेल्टा भी बराबर जीरो, इसलिए यहाँ पे right answer D W D W बराबर जीरो होगा। सो हम लोग का सब राइट आंसर होगा बी।
चलिए आगे क्वेश्चन नंबर फोर पे जाते हैं। देखिए ये मेरा फर्स्ट वीडियो है, तो फर्स्ट वीडियो बनाने से थोड़ा हेजिटेशन होता है और माइक मेरे पास अभी फ़िलहाल नहीं है, बिना माइक का वीडियो आपको रिकॉर्ड करके दे रहा हूँ। इस लॉकडाउन में कुछ नहीं मिल रहा है, अभी सारा शट डाउन है। सो अभी जैसे पढ़ना है वैसे पढ़िए, पढ़ने वाला कैसे ही पढ़ेगा। तो हम लोग फोर्थ नंबर क्वेश्चन पर जाते हैं। निम्न में से किसकी बीमाएँ समय के समान होंगी? यहाँ पे समय टाइपिंग मिस्टेक हुआ है, यहाँ पे समय के समान होंगी, समय के समान। निम्न में से किसकी बीमाएँ समय के समान होंगी? तो आप फाइंड कीजिए, खुद से फाइंड कर सकते हैं, तो हम तो बता देंगे ही। देखिए समय के ये क्वेश्चन पहले पूछा गया है, एयरफोर्स में ये क्वेश्चन आ चुका है, तो इसलिए मैं इस क्वेश्चन को आपके पास प्रस्तुत किए हैं। देखिए एल जो है प्रेरकत्व है और आर जो है रेजिस्टेंस है, सी संधारित्र है, आर रेजिस्टेंस है, तो इसको हम लोग आसानी से फाइंड कर सकते हैं। अगर प्रेरकत्व का आपका डायमेंशन याद होगा, प्रेरकत्व का डायमेंशन होता है एम एल टी ए, बारह माइनस का बाईस होता है, और प्रतिरोध का होता है बारह माइनस का बत्तीस, एम एल टी बारह माइनस का बत्तीस। तो जब इसको हम लोग काटेंगे तो यहाँ पे एम इससे इससे और एम एम से कट गया, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल, यहाँ पर ऊपर टी का पावर माइनस टू है, नीचे टी का पावर माइनस थ्री है, तो यहाँ पे ऊपर टी का पावर माइनस टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो टी बचेगा जो समय के बीमा के बराबर। तो आंसर नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। निम्न में से किसकी बीमाएँ समान होंगी? तो एल बाई आर की जो बीमाएँ है वो समय के समान होंगी। एक पत्थर विरामावस्था से गिरता है, एक पत्थर विराम अवस्था से गिरता है, अपनी यात्रा के अंतिम सेकंड में इसके द्वारा चली गई दूरी गति के प्रथम तीन सेकंड में चली गई दूरी के समान है। पत्थर कितनी ऊंचाई से गिराया गया? देखिए एक पत्थर विरामावस्था से गिरता है, अपनी यात्रा के अंतिम सेकंड में इसके द्वारा चली गई दूरी। तो सबसे पहले हम लोग पहले ये फार्मूला आपको याद होगा, एस बराबर U T plus half G T square. तो initial velocity will be zero, तो इसलिए हम इस फार्मूला का यूज़ करेंगे ऐसे। इसका कहने का मतलब है एक पत्थर को विरामावस्था से गिराया जाता है और बोल रहा है कि इसकी अपनी यात्रा की अंतिम सेकंड में इसके द्वारा चली गई दूरी गति के प्रथम तीन सेकंड में चली गई दूरी के बराबर है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग एस टी बराबर एस तीन से प्रथम तीन सेकंड में चली गई दूरी के समान एस थ्री। अब इसको हम लोग फाइंड करेंगे, S T half two T minus one एक मिनट आप रुक जाइए, थोड़ा स्पेस लेना पड़ेगा। देखिए एस टी बराबर एस थ्री, तो half G into two T minus one equal to half G T का मान दिया है यहाँ पर प्रथम तीन सेकंड में, यानी तीन तरीके नौ, थ्री का स्क्वायर करेंगे तो हाफ जी से half G T two T minus one बराबर थ्री स्क्वायर, तो यहाँ से टी का मान फाइंड करेंगे तो टी बराबर टी बराबर फाइव आएगा, टी बराबर फाइव आएगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, टी बराबर फाइव हम लोग का आ गया, समय पता चल गया, तो पत्थर कितनी ऊंचाई से गिराएगा, तो एस बराबर U T plus half G T square से हम लोग फाइंड कर सकते हैं। जी टी स्क्वायर से हम निकालेंगे कि इसकी देखिए हम टी तो फाइंड कर चुके हैं, टी बराबर फाइव सेकेंड आ चुका है हम लोग का। आप टी निकाल सकते हैं जैसे हम बताएं टी बराबर फाइव सेकेंड। अब हम लोग को ऊंचाई निकालना है तो एच बराबर U T plus half G T square, यहाँ पे तो यू का मान तो जीरो हो जाएगा क्योंकि initial velocity will be zero and half G T square, G का मान टेन रखिएगा और टी के जगह फाइव का स्क्वायर कीजिएगा तो पच्चीस, टू से फाइव काटिएगा और फाइव स्क्वायर पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, यानी हम लोग का answer D will be right answer. तो डी पे क्लिक कर देंगे। एक बार फिर समझिए, एक पत्थर विरामावस्था से गिरता है अपनी यात्रा के अंतिम सेकंड में, इसके द्वारा चली गई दूरी गति के प्रथम तीन सेकंड में चली गई दूरी के समान है, पत्थर कितनी ऊंचाई से गिराएगा। सबसे पहले क्वेश्चन है कि अंतिम सेकंड को हम लोग टी मानेंगे, टी मानने के बाद उसके बाद हम लोग टी फाइंड किए कि एस बराबर half G two T minus one बराबर हाफ जी टी का टी स्क्वायर, यानी प्रथम तीन सेकंड में चली गई दूरी के समान है, तो टी स्क्वायर का मान रखें तीन का स्क्वायर नौ, तो टू टी माइनस वन बराबर नाइन, तो टी बराबर फाइव हम लोग फाइंड किए। उसके बाद एच बराबर U T plus half G T square के मान में हम लोग उसका मान पुट किए हैं, वैल्यू पुट करने के बाद हम लोग एक सौ पच्चीस मीटर आ गया। ये बहुत बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग आराम से बना सकते हैं। चलिए आगे हम लोग क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है कि D U plus D W किस बराबर जीरो किस प्रक्रम के लिए होता है, तो आप इसका आंसर खुद से दे सकते हैं। बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान क्वेश्चन है। समतापीय प्रक्रम के लिए, उद्घोष प्रक्रम के लिए, समदाबीय प्रक्रम के लिए, समायतनीय प्रक्रम के लिए। तो आप जानते हैं कि थर्मोडायनेमिक्स का फर्स्ट लॉ जो होता है डी क्यू बराबर D U plus D W.
डी क्यू बराबर D W plus D U. तो डी क्यू कब शून्य होगा? रुद्धोष्म प्रक्रम में डी क्यू ना तो उष्मा का ना तो ताप लिया जा सकता है और ना ही ताप दिया जा सकता है, जिसके कारण डी क्यू बराबर जीरो होता है। इसलिए यहाँ पे रुद्धोष्म प्रक्रम के लिए ये आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, कार्यफलन वह ऊर्जा है जिसकी आवश्यकता होती है। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। परमाणु के अन्वेषण में, एक्स किरणों के उत्पादन में, पृष्ठ के ठीक बाहर इलेक्ट्रॉन को निष्कासित करने में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा सी, पृष्ठ को पृष्ठ के ठीक बाहर इलेक्ट्रॉन को निष्कासित करने में कार्यफलन वह न्यूनतम ऊर्जा है। यानी ये आप इसको याद कर लीजिएगा क्योंकि ये इस तब इस तरह का क्वेश्चन बिल्कुल आता है और आपको याद ही करना पड़ेगा क्योंकि इस तरह इस तरह का क्वेश्चन बहुत ज़्यादा घुमाया जा सकता है। सेवन नंबर क्वेश्चन हो गया। एट नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। दो समांतर तारों में विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है तो उनके बीच लगने वाला बल होगा। दो समांतर तारों में विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है तो उनके बीच लगने वाला बल होगा। तो उनके बीच लगने वाला बल क्या होगा? आप इसका आंसर खुद पहले वीडियो को पॉज कीजिए, उसका आंसर दीजिए, उसके बाद हम तो आंसर बता ही देंगे। देखिए, समान दो समांतर तार विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित हो रहा है तो एक दूसरे को क्या करेंगे? प्रतिकर्षण करेंगे। अगर दो समांतर तारों में एक ही दिशा में जब धारा प्रवाहित होता है तो एक दूसरे को आकर्षण करते हैं। तो इसका आंसर नंबर बी होगा, क्योंकि विपरीत दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है जिसके कारण इसमें प्रतिकर्षण देखने को मिलेगा। सो आपका आंसर राइट होगा बी, तो बी पे टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मीटर सेतु विस्ट व्हीटस्टोन ब्रिज के सिद्धांत पर कार्य करता है। मीटर मीटर सेतु व्हीटस्टोन ब्रिज के सिद्धांत पर कार्य करता है। इसका उपयोग किया जाता है केवल उच्च प्रतिरोध को मापन में, केवल अल्प प्रतिरोध मापन में, उच्च व अल्प दोनों प्रतिरोध को मापन में या विभवांतर मापने में। देखिए, इसका आंसर है कि आप केवल उच्च प्रतिरोध को और अल्प प्रतिरोध दोनों को आप मापन कर सकते हैं। इसका answer will C answer will be right. हम लोग टेन नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। पीएन संधि डायोड में कोटर पी क्षेत्र से एन क्षेत्र में विस्तृत होता है क्योंकि देखिए पीएन संधि डायोड में सबसे पहले आपको बता दूं, पीएन संधि डायोड में कोटर पी क्षेत्र से एन क्षेत्र की में विस्तृत विस्तृत होता है। तो सबसे पहले हम लोग एक बनाते हैं पीएन संधि। देखिए ये ऐसा बॉक्स बना रहता है, इधर पी होता है, पी यहाँ पे, इसमें इसमें होल बहुत ज़्यादा होते हैं और इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा होता है। तो ये इलेक्ट्रॉन अब होल की तरफ जाता है और प्रोटॉन न्यूट्रॉन की, प्रोटॉन जो है वो इलेक्ट्रॉन की तरफ जाता है। पी एन संधि यानी एन यानी निगेटिव और पी यानी प्लस, ऐसे याद कीजिए। एन क्षेत्र की तुलना में पी क्षेत्र में कोटर सांद्रता अधिक होती है, जिसके कारण एन क्षेत्र से जो भी इलेक्ट्रॉन आते हैं वो पी, पी के जो होल होता है उसमें आकर फंस जाते हैं, जिसके कारण हम लोग का आंसर सी होगा। एन क्षेत्र की तुलना में पी क्षेत्र में कोटर सांद्रता अधिक होती है, तो हम लोग का answer will be C right होगा। निम्न में से किन तरंगों में प्रकाश का व्यक्तिकरण होता है? अनुप्रस्थ तरंग, अनुदैर्ध्य तरंग, विद्युत चुंबकीय तरंग, इनमें से सभी। देखिए अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य तरंग दोनों में ही प्रकाश का व्यक्तिकरण होता है और विद्युत चुंबकीय तरंग में भी होता है, इसलिए हम लोग का आंसर हो जाएगा डी, इनमें से सभी। देखिए थोड़ा आपको वीडियो देखने में थोड़ा आपको प्रॉब्लम हो रहा होगा, मेरे आवाज़ से थोड़ा आपको परेशानी हो रही होगी क्योंकि माइक मेरे पास नहीं है, तो अभी हम आपको जैसे तैसे एडजस्ट करके आपके पास वीडियो देने का कष्ट कर रहा हूँ। सो प्लीज़ मेरे, मेरा मजबूरी आप समझिएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब प्रकाश की किरण वायु से कांच के गुटके में प्रवेश करती है तो, तो आपको बता दें कि जब प्रकाश की किरण वायु से कांच के गुटके में प्रवेश करती है तो इसका डायरेक्ट होता है कि जो अपवर्तनांक होता है वो डायरेक्टली इन प्रोपोर्शनल होता है लेमडा के, यानी जो अपवर्तनांक होता है वो तरंगदैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो जब अपवर्तनांक, जाहिर सी बात है, जब प्रकाश की किरण वायु से कांच, कांच का अपवर्तनांक वायु से ज़्यादा होता है तो कांच का अपवर्तनांक ज़्यादा है, इसलिए यहाँ पर लेमडा का मान लेमडा व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा म्यू के। तो यहाँ पर जब अपवर्तनांक बढ़ेगा तो लेमडा का मान घटेगा, इसकी तरंगदैर्ध्य में कमी होती है। तो answer will be B right होगा। दो ध्वनि तरंगे जिनमें कालांतर साठ डिग्री है तो पथांतर होगा। ये बहुत ही अच्छा सवाल है और इसका हमको आंसर खुद से बताना चाहिए। यहाँ पर लेमडा बाई टू है, यहाँ पर लेमडा बाई सिक्स है, यहाँ पर टू लेमडा है, यहाँ पर लेमडा है, तो पथांतर होगा। और कालांतर और पथांतर में रिलेशन आपको पता होना चाहिए क्योंकि इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपका फिक्स है, आएगा, आएगा ही आएगा। देखिए इसका फाइव बराबर कालांतर बराबर two pi by lambda into delta x. तो कालांतर हम लोग का दिया है सिक्सटी डिग्री यानी पाई बाई थ्री, तो पाई से पाई हम लोग काट देंगे, तो हम लोग का पाई से पाई तो हम लोग काट दिए। उसके बाद पाई बाई ये लेमडा इधर चला जाएगा, लेमडा ऊपर चला जाएगा, two by three into six, तो lambda by six will be right answer. देखिए एक बार और समझाते हैं आपको, एक बार और समझा देते हैं आपको, थोड़ा कठिनाई होगा होगा। फाइव बराबर होता है Two pi by lambda into delta x यानी पथांतर। तो फाई के जगह पे दिया है कलांतर पाई बाई थ्री और two pi by lambda into delta x. तो पाई से पाई हम लोग काट दें, थ्री टू या six, lambda by six will be right answer. इसका एक आंसर आपको, आपका क्वेश्चन एकदम एयरफोर्स में किसी भी ना किसी शिफ्ट में आएगा ही आएगा। आप विश्वास कीजिए और आप mock test देते रहिए। आप जितना ज़्यादा mock test दीजिएगा उतना ही ज़्यादा आपको बेनिफिट होगा। एक गेंद विरामावस्था से 80 मीटर की ऊंचाई से गिराया जाता है तथा दो सेकंड बाद दूसरा गेंद गिराया जाता है, दोनों एक ही साथ नीचे गिरे, इसके लिए दूसरे को किस वेग से गिरना चाहिए? देखिए ये भी क्वेश्चन बहुत ही इजी है और जो कंसेप्ट क्लियर किया है वो आराम से बना लेगा। ये सब ये सब ऐसा सवाल है जो जो गति का फार्मूला है, एस बराबर U T plus half G T square भी बराबर you plus A T, उसके बाद we square बराबर U square plus two S, इन सब के मान में अगर आप इस सब का मान निकाल कर उसमें पुट करेंगे, जिसमें मान उसका पुट हो गया, आंसर निकल गया, तो आपका आंसर निकल जाएगा आराम से। तो इस पे देखिए दे रहा है एक गेंद का विरामावस्था में 80 मीटर की ऊंचाई से गिराया जाता है तथा दो सेकंड बाद दूसरा गेंद गिराया जाता है, दोनों एक ही साथ नीचे गिरे, इसके लिए दूसरों को किस वेग से गिरना चाहिए? तो पहले हम लोग एस बराबर U T plus half G T square का फॉर्मूला लिखेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे एस दिया है 80 मीटर, ठीक है, यू हम लोग को फाइंड करना है, टी दिया है टू प्लस हाफ, जी का मान हम लोग टेन रखेंगे और टी स्क्वायर यानी टू का स्क्वायर फोर, टू से टू काट देंगे, टू से टू, टू से फोर काट दिए तो दस दूनी बीस, बीस में से अस्सी में से बीस गया तो सिक्सटी, सिक्सटी बराबर टू you, तो टू से हम लोग काटेंगे तीस, यू बराबर तीस मीटर प्रति सेकंड, यानी हम लोग का आंसर तीस, एस बराबर U T plus half G T square के मान में इसका फार्मूला में मान पुट करेंगे तो हम लोग का तीस मीटर प्रति सेकंड आंसर निकल रहा है। So answer A will be right. देखिए आपको क्वेश्चन खुद से बनाना है। देखिए बल प्रत्यास्था की विमीय सूत्र, इसके पहले Airforce X में आपका यंग प्रत्यास्था गुणांक का बीमा पूछा था। तो यंग प्रत्यास्था हो, बल प्रत्यास्था या कोई भी प्रत्यास्था हो, आप सीधा बल बटा क्षेत्रफल लिखिएगा और बल बटा क्षेत्रफल के माध्यम से आप बल का M L T minus two होता है और क्षेत्रफल का एल स्क्वायर होता है। अब इसे काटिएगा तो एम एल का पावर माइनस वन और टी का पावर माइनस टू आएगा इसका बीमा। सो बल प्रत्यास्था का बीमीय सूत्र एम एल का पावर एम एल का पावर माइनस वन टी का पावर माइनस टू होगा। तो answer A will be right.
फिर सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं। यदि प्रत्येक आर ओम प्रतिरोध के एन चालक श्रेणी क्रम में लगे हों तो उनका तुल्य प्रतिरोध होगा। ये बहुत बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तुल्य प्रतिरोध अगर श्रेणी क्रम में हो तो एन आर, समांतर क्रम में हो तो आर बाई एन, और अगर कैपेसिटेंस हो यानी संधारित्र हो तो वही श्रेणी क्रम में संधारित सी बाई एन, पैरेलल में एन सी। अगर कैपेसिटर श्रेणी क्रम में जुड़ा रहता है तो एन सी हो जाता है और श्रेणी क्रम में जुड़ा है तो सी बाई एन और पैरेलल में होता है तो एन सी। तो इसका आंसर रेजिस्टेंस के बारे में पूछ रहा है तो रेजिस्टेंस के लिए ऐसा आंसर सी होगा, सी will be right. एक पॉइज बराबर होता है, देखिए ये भी आपका एन ए बी में पूछा गया सवाल है। एक पॉइज बराबर होता है zero point nine newton second metre square. अठारह नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। गामा किरण की आवृत्ति एक्स किरण की आवृत्ति से होती है, के बराबर होती है, से कम होती है, से अधिक होती है, इनमें से कोई नहीं। गामा किरण का आवृत्ति सबसे अधिक होती है, एक्स से भी अधिक होती है, वाई से। गामा किरण की आवृत्ति सबसे अधिक होती है और रेडियो की सबसे कम होती है। सो गामा किरण की आवृत्ति एक्स किरण से सबसे अधिक होती है। आंसर will be अठारह का आंसर नंबर सी राइट। हम नाइनटीन नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। दो वस्तुएँ ए तथा बी वेग से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकी जाती है, उनके द्वारा प्राप्त महत्तम ऊंचाई एच वन तथा एच टू में अनुपात होगा। ये बहुत सारा बहुत ही आसान सवाल है। एच बराबर एच समानुपाती U square, H one H two बराबर यू वन का स्क्वायर you to का स्क्वायर। अब देखिए you one के जगह पर क्या दिया है, ए दिया है, और you to के जगह पर क्या दिया है, बी दिया है। तो यहाँ पर ए का स्क्वायर बटा बी का स्क्वायर, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। आराम से आप लोग फाइंड कर सकते हैं, बहुत ही ईजी है। अब इसका आंसर आपको कमेंट आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। आप इतने दिनों से इतना अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे तो आपको पता होगा कि बादलों के वायुमंडल में तैरने का मुख्य कारण है उनका कम दाब, ताप, वेग, घनत्व। इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। इसके नेक्स्ट में जो वीडियो mock test number two लाऊंगा तो इसका आंसर मैं उसमें इंक्लूड करूंगा और आपको बताऊंगा। देखिए मैं इस चैनल के माध्यम से आपको Airforce X group का physics का mock test daily एक कराऊंगा, daily एक कराऊंगा, और english का भी, english का भी मैं कराऊंगा और physics का भी क्वेश्चन एक से बढ़कर एक क्वेश्चन लाऊंगा। अगर आपको विश्वास नहीं है तो आप सिर्फ मेरा वीडियो देखिएगा, अगर एग्जाम तक आपको बेनिफिट नहीं होगा तो मैं वीडियो बनाना बंद कर दूंगा। Physics का भी और english का भी हम ऐसे ऐसे क्वेश्चन लाएंगे जो आपके एग्जाम में बिल्कुल वैसे दिखने को मिल देंगे और या उसी कंसेप्ट पे क्वेश्चन मिलेंगे। देखिए सिलेबस कंप्लीट हो जाने के बाद आप जितने ज़्यादा mock test कीजिएगा उतना ही ज़्यादा आपको बेनिफिट साबित होगा। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप mock test देना चाहते हैं कि नहीं। mock test दीजिएगा तो आपका प्रैक्टिस बहुत अच्छा होगा, जो पढ़ने वाला होगा वो देगा ही, जो नहीं पढ़ने वाला वो दूसरे में सिर्फ कमियां निकालते रह जाएगा। देखिए हम आपको बता चुके हैं कि मेरे पास माइक नहीं है, माइक नहीं है जिसकी वजह से मेरा साउंड में थोड़ा आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम देख, देखने को मिलेगा, लेकिन आपको क्वेश्चन तो स्पष्ट दिख रहा है। आप क्वेश्चन पढ़िए, उसको ट्राई कीजिए, कॉपी बनाइए। आप 20 क्वेश्चन अगर आप daily बनाइएगा तो 20 क्वेश्चन बनाते हुए आपको समझिए मंथली निकालिए, एक मंथ में 30 दिन होता है, 20 क्वेश्चन बनाइएगा तो daily 600 क्वेश्चन आराम से बनाइए। आपके पास अभी पर्याप्त समय है, अभी एग्जाम भी नहीं होगा, आपके पास फुली समय है, आराम से पढ़िए लिखिए, बस मैक्सिमम तीन छः सात घंटा पढ़िए, उसके बाद आपको जो भी करना है कीजिए, घर का भी काम कीजिए। बस आपसे यही निवेदन है कि आप ज़्यादातर घर में ही रहें। सो मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.